HELLO STUDENTS, नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है। सेम क्वेश्चन है, मीन फाइंड करना है आपको, वही आपके सामने यहाँ पर टेबल दे रखी है फ्रीक्वेंसी की। पहले टेबल बनाओ थोड़ी सी शानदार वाली, X I K F I 10 30 50 70 and 90। ये देखो 4 24 28 16 एंड 8, ठीक है। सबसे पहले इसका मीन निकालना है तो एक्स आई को एफ आई से मल्टीप्लाई कर देते हैं, है ना। तो कितना हो जाएगा, देखो ये हो गया आपके पास 40 तो 7 2 एंड 0, ठीक है। ये कितना हो गया, 5 8 जा हो गया ये 40, एक सेकंड, ये 0 तो आएगा यहाँ पे, 5 8 जा हो गया 44 0, 5 2 जा 10 एंड 14 1 4, ठीक है। ये कितना आ गया आपके पास, ये एक 0 तो यहाँ आ जाएगा, ठीक है, और ये आ गया आपके पास 1 1, यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। आगे देखो एट नाइन जा सेवेंटी टू और ये 0 यहाँ पर, ठीक है। अब क्या करें, अब अपन इसका समीशन निकालेंगे, बिल्कुल निकालेंगे भाई। इनको करना है आपको ऐड और इनको भी करना है आपको ऐड। पहले इनको ऐड कर लो, ये 0 हुआ, 4 5 6 6 और ये 4 कितना हुआ, 10 हुआ, 7 8 8 4 12 12 13 13 एंड 7 20 2 0 हुआ, 2 3 4 हुआ। इसका भी ऐड करो, 4 4 8 8 8 16, ठीक है, और ये 8 6 कितना हो गया, 14, कितना हो गया, वन, अ, सिक्स फोर हो गया 10 30, 2 2 4 5 5 एंड 3 8 80। समझ में आया यहाँ तक? यानी कि देखो मेरे पास वैल्यू जो आ चुका है, आ, मेरे पास समीशन एफ आई का वैल्यू आ चुका है जिसे मैं एन कहता हूँ, 80 आ चुका है वो, and summation X I and F I का जो वैल्यू है वो 4000 आ चुका है। मुझे निकालना क्या है, सबसे पहले मीन निकालना है। Okay, summation F I X I divide by summation F I यानी एन की वैल्यू कितना हो गया, देखो 4000 डिवाइड बाय 80, 50 बचा है यहाँ पर। कितना बचा है यहाँ पर भैया, 50 बचा आपके पास मीन का वैल्यू। ओके, नेक्स्ट आते हैं अपन किस पर देखना, absolute deviation from the mean. Mode लगाएंगे, एक्स आई माइनस एक्स पे मोड लगाया बार, है ना, ये वाला मतलब मीन की बात कर रहा हूँ। तो देखो 10 से पहले माइनस करेंगे तो कितना बचेगा 40, फिर 30 से माइनस करेंगे तो कितना बचेगा आपके पास 20, 50 से करेंगे तो 0, 70 से करेंगे तो फिर 20, 90 से करेंगे तो फिर से हो जाएगा ये 40, ठीक है। अब आप यहाँ पर मल्टीप्लाई कर दो इसको, दिस वन है ना, ये हटा देता हूँ यहाँ से, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा आपको इन सब वैल्यूज से, है ना। इससे मल्टीप्लाई करना है, ये फोर है ना, हाँ फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, वन सिक्सटी हो गया, ट्वेंटी फोर टू ज़ा फोर, फोर्टी एट, जीरो हो गया, ये जीरो हो गया, थर्टी टू फिर जीरो हो गया, जीरो हो गया। इसका भी मैं एडिशन कर देता हूँ, like zero six eight fourteen fourteen fifteen sixteen seventeen eighteen, four five six, clear हो रहा है, four five six six and six कितना हो गया, ये ट्वेल्व हो गया। ठीक है भाई, अब देखो मेरे पास मुझे क्या निकालना है, Mean Deviation अबाउट मीन, है ना, यानी कि एम डी फाइंड कर रहे हैं अपन कायदे से। फॉर्मूला क्या होता है भाई इसका बताओ सर। इसका फॉर्मूला हो जाएगा हमारे पास समीशन आई की वैल्यू वन से चलेगी कहाँ तक, थ्री फोर फाइव टर्म्स तक हैं ये सारे वैल्यूज, एंड यहाँ पर एक्स आई माइनस एक्स के ऊपर ये वैल्यू और डिवाइड में कितना आ गया एन, लगाओ वन टू एट जीरो और डिवाइड बाय कितना हो गया एट्टी, जीरो से जीरो कटा, एट से कट किया, एट वन ज़ा एट, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, यानी फाइनली वैल्यू कितना आ गया सिक्सटीन आ गया। अब मुझे बताओ क्या समझ में, बहुत ही इजी क्वेश्चन है Statistics के, बस हार्ड क्यों बोल देते हैं टीचर्स वगैरह या स्टूडेंट्स वगैरह इनको, क्योंकि यहाँ पर कैलकुलेशन जो है उसमें बहुत सारी मिस्टेक्स हो जाती है। बट आप क्या थोड़ा सा काम तरीके से करना, काम मतलब थोड़ा सा शांति तरीके से कैलकुलेशन करना बिना किसी डिस्ट्रैक्शन के, है ना, पूरा फोकस क्वेश्चन पे रखना तो आपकी मिस्टेक नहीं जाएगी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्स कंप्लीट।